सो गाइज आपके लिए आप सभी को पता होगा कि देखो हमारे संस्कारों में ये चीज़ें हमें सिखाई जाती है कि अगर हमारे लिए कोई बहुत ज़्यादा कर रहा है तो अपने दिल में अपने आप ही हाँ, अपने आप ही प्यार आ जाता है। मैं रिस्पेक्ट वर्ड यूज़ नहीं करूँगा, अपने आप प्यार आ जाता है। और मुझे पता है कि आप सभी बच्चे हमारी टीम को, हमें प्रद-, अपने प्रदीप सर को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। तो भाई प्यार करते तो टेंशन लेने वाली कोई बात ही नहीं है, क्योंकि आपके साथ आपके प्रदीप सर हमेशा खड़े हैं। तो बिल्कुल दिमाग से टेंशन निकाल दो कि पेपर कैसा जाएगा कैसा जाएगा। कुछ चीज़ें मैं बताने जा रहा हूँ, प्लीज़ इस पर फोकस करना। पहला चीज़, पहली बात तो आज जो पेपर देने जा रहे हो वो पहला आपका टारगेट होना चाहिए कि पेपर एक भी क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए। आप टाइम लगा के रख लो कि इतने इतने टाइम, इतने इतने टाइम में मुझे ख़त्म करना है। राइटिंग स्किल का पार्ट लास्ट में एटलीस्ट एक घंटा उसको आपको देना है, एक घंटा उसके लिए आपको रहना चाहिए। या तो अगर आपकी मर्जी है कि सर मुझे स्टार्टिंग में लिखना है तो ठीक है, अब स्टार्टिंग में लिखने वाला कि जितना भी पार्ट है उसको स्टार्टिंग में लिखो अगर आपको लिखना है तो। वैसे पर मेरा सजेशन लेना चाहोगे तो प्रदीप सर हमेशा बोलते हैं जैसे सीक्वेंस में क्वेश्चन आया हुआ उसी सीक्वेंस, सीक्वेंस में लिखोगे तो ज़्यादा अच्छा है। बट इन केस अगर लास्ट में कोई चीज़ आपको लग रही है छूट रहा है, ऐसे दो क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन छूट रहे हैं, तो एक क्वेश्चन को इस पेज पे लिखो, इस ये क्वेश्चन को इस पेज पे। इससे सर क्या होगा, देखो इसमें कुछ एक, एक लाइन इसको लिखो, एक लाइन इसको लिखो, एक लाइन इसको लिखो, एक लाइन इसको लिखो, एक लाइन इसको, इसको, ऐसे करने से क्या होगा कि हमारे दोनों साइड के क्वेश्चंस कंप्लीट होते जाएंगे। अगर इनकेस हमें लग रहा है कि कोई टॉपिक हमारा छूट रहा है तो दोनों पेज ले लो और दोनों पेज पे दो लाइन इसको, दो लाइन इसको, दो लाइन इसको, दो लाइन इसको, ऐसे लिखने से क्या होगा पता है कि हमारे दोनों क्वेश्चंस कुछ ना कुछ कंप्लीट होंगे और इसमें भी कुछ मार्क्स मिलेंगे इसमें। और ये आधा लिखोगे कि उस समय स्पीड में लिखोगे, बहुत डरे सहमे से लिखोगे, जिसके कारण क्या इस पे भी आप ज़्यादा नहीं, जी, इस पे भी उतना ही मार्क्स मिलेगा, बहुत कम मार्क्स मिलेगा। इससे होगा कि अगर एक नया क्वेश्चन है तो उसमें एक अलग मार्क्स मिलेगा, इस पे एक अलग मार्क्स मिलेगा। तो इस तरह रूटीन को अप्लाई कर सकते हैं और ये करने से बहुत बार दोनों क्वेश्चन हमारा पूरा भी हो जाता है। कभी-कभी ये हेल्प कर जाता है आप सभी को। बट पहला टारगेट आप सभी का होना चाहिए आपका पेपर ऑन टाइम और आराम से हो जाता है यार। अगर बिना मतलब देखो जो पहले पेपर जैसे ही आ रहा है, सबसे पहले क्वेश्चन पेपर को जो आपको स्टार्ट करना है, अगर सेक्शन ए स्टार्ट करना है तो सेक्शन ए के सभी क्वेश्चंस को लिखना है। ये नहीं सेक्शन ए के अ को आपने लिख लिया, पठित को लिख दिया, अपठित बाद में लिखोगे, ऐसा कुछ नहीं, ऐसा नहीं करना। पूरा का पूरा उसको खत्म करना है। गद्य वाला बात भाग अगर आपको खत्म करना है तो पूरा ही खत्म करना है, देन इसके वाले पद्य वाले भाग पे जाना है। ऐसा नहीं कि गद्य का एक क्वेश्चन लिख दिया फिर पद्य का ऐसा लिख दिया, ऐसा नहीं चलेगा। ओके, ऐसा बिल्कुल नहीं। हाँ, ऐसा रूल नहीं कि आप पर पेपर चेकर को बहुत कंफ्यूजन हो जाएगा, इसके कारण आपका मार्क्स कट होने के चांसेस रहेंगे। तो ये काम बिल्कुल नहीं करना है। जैसा दिया हुआ है गद्य लिख दो, गद्य पठित अपठित वैसा लिख दो, देन पद्य लिख दो, पद्य के बाद अपना जो स्थूल वाचन है, स्थूल वाचन के बाद हमारा जो ग्रामर सेक्शन है व्याकरण वाला, देन लेखन वाला पार्ट, इस सीरीज में लिखो ज़्यादा अच्छा। बट लास्ट में एक, एक से डेढ़ घंटा, एक घंटा अप्रॉक्स अपने लेखन वाले पार्ट के लिए रखना, जिसको आप आराम से लिख सकते हो। पेपर होने के बाद एक चीज़ याद रखना, पूरे पेपर को एक बार अच्छे से चेक कर लेना, इतना टाइम आप सभी के पास होना चाहिए। पेपर चेक करने से क्या होता है, अब ये क्यों नहीं फोटोग्राफ हो रहा है, पेपर चेक करने से भाई आपके दिमाग में जो डर चलता है ना कि मैंने क्वेश्चन नंबर सही लिखा है कि नहीं लिखा है, बहुत सारे बच्चे ना क्वेश्चन नंबर बहुत बार गलत लिख देते हैं, तो क्वेश्चन नंबर गलत नहीं होना चाहिए, उसको एक बार सिस्टमेटिक वे में चेक कर लेना। जैसे ही पूरा पेपर हो गया, आपने पेपर पूरा लिख लिया, उसके बाद आपके पास टाइम बचता है तो ये जो प्रेजेंटेशन मैंने कल करने के लिए बोला हुआ है तो करना, नहीं तो स्टार्टिंग में आप टाइम वेस्ट कर रहे हो। ये जो मैंने बोला कि हर क्वेश्चन, जैसे अभी गद्य विभाग है, ओके, गद्य विभाग है, गद्य विभाग के अंदर अब वन टू थ्री ऐसा मान लो, जस्ट समझा रहा हूँ, चार क्वेश्चन है, तो सबको आपने सिंगल सिंगल लाइन पेंसिल से कर दिया। जैसे ही गद्य विभाग पूरा खत्म हुआ तो डबल लाइन करो। फिर इसके गद्य विभाग के बाद जो अगला सेक्शन है वो हमारा अलग प्रश्न क्रमांक दो जो है, प्रश्न क्रमांक दो नया वाला, ओके, उसको नए पेज से स्टार्ट करना है। बट नए पेज से स्टार्ट करने के लिए डबल लाइन कर देना। बट ये सब काम कब करना, हाँ वो काम कर सकते हो जो मेन मेन पॉइंट बीच बीच पे हमें पेंसिल से, मतलब मेन मेन पॉइंट हाईलाइट करना ना, या तो आप एप्रिसिएशन में ले लो, स्थूल वाचन में ले लो, जो जो मेन मेन पॉइंट है हाईलाइट करना है वो पेंसिल से कर सकते हो। बट पूरा पूरा फिर से सुन लो, पूरा चीज अगर आप ब्लू से लिख रहे हो तो स्टार्ट टू लेके एंड तक जो आकृति बनानी है, जो बातमी के लिए जो चीजें बनानी है, वो सभी सेम पेन से करना है, सेम कलर के पेन से करना है, ओके। ये गड़बड़ नहीं करना कि आधा भी इससे करो, आप पेंसिल मार्किंग के लिए यूज कर सकते हो, पर वो बातमी उतमी वाला वो सब पेन से ही बनाना, ऊपर लिखा हुआ है। ये क्लियर कट दिमाग में सुन लो और इसको दिमाग में फिट कर लो, ये गड़बड़ बिल्कुल नहीं करना है। इसके बाद जैसे ही आपकी सब, जैसे आपका पेपर हो गया तो ये आपने प्रेजेंटेशन के लिए फटाफट फटाफट लाइन खींच दी। हाँ वो चीज़ पहले से कर सकते हो, मैंने बोला कि जिसको इसको अंडरलाइन करना तो पेंसिल हाथ में रखना, जो सही लिखा करेक्ट चीज़ को अंडरलाइन करना, नहीं तो पेपर चेक करके हाथ में आपने कुछ ऐसा अंडरलाइन कर दिया जो गलत है और पेपर चेक करके नज़र में, क्योंकि जो अंडरलाइन करते हो डायरेक्ट नज़र में आता है, फिर डायरेक्ट रॉन्ग हो जाएगा, समझ में आया। तो दिमाग से गेम खेलना। और अगर किसी चीज़ में आपको डाउट लग रहा है, या तो बारकोड या किसी चीज़ में आपको डाउट लग रहा है, तो प्लीज़ टीचर को बुलाना, टीचर से करना कि टीचर बारकोड ये लगा दो क्योंकि मेरे को टेंशन है, मेरे को नहीं आता, प्यार से बुला के प्यार से। और याद रखना पेपर के स्टार्टिंग से इधर उधर करना मत स्टार्ट करना, टीचर के डायरेक्ट नज़र में आओगे गड़बड़ हो जाएगा। अपना पेपर आराम से लिखना, और लैंग्वेजेस का पेपर है आराम से हो जाएगा, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। और इतना हमने प्रैक्टिस करवाया, इतना प्रैक्टिस करवाया, आप सभी को पता है कितनी प्रैक्टिस करवाई है, तो मुझे नहीं लगता किसी चीज़ की हमने कमी छोड़ी है, किसी भी चीज़ की कमी छोड़ी है। सो गाइज जाओ पेपर में आतंक बचा के आओ और पेपर लिख के आओ, मैं भी वेट करूंगा। और गाइस अपने पेपर को अगर चाहिए तो मेरे इंस्टाग्राम पे मुझे शेयर कर सकते हो, जैसे ही निकलोगे तो मुझे पता चल जाएगा पेपर कैसा कैसा क्या क्या क्वेश्चंस आए। प्लीज़ अब मेरे इंस्टाग्राम पे शेयर कर देना। और अगर अपना जो भी रिव्यू होगा, आपका जो भी जैसा पेपर गया होगा, प्लीज़ मेरे इंस्टाग्राम पे अगर मैसेज कर सकते हो जरूर मैसेज कर देना, मैं आपका वेट करूंगा। Thank you so much guys, all the best, जय हिंद दोस्तों।